आपने कभी इस बात पर ध्यान दिया है कि जब भी हम भोजन करते हैं, जब भी हम भोजन अपने अंदर निगलते हैं अपने पेट में, तो वो भोजन हमारे पेट की जगह फेफड़ों में क्यों नहीं जाता है? है ना एकदम इंटरेस्टिंग बात। अब ये समझने के लिए कि फूड हमारे फेफड़े में क्यों नहीं जाता है, हमें ये समझना पड़ेगा कि हम अपने फूड को स्वैलो कैसे करते हैं, यानी अपने फूड को निगलते कैसे हैं, ये हमारे स्टमक में जाता कैसे है। देखिए, ये है epiglottis जो कि ठीक हमारे गले में लैरिंग्स के ऊपर होता है। हमारा वॉइस बॉक्स जहां से हम बोलते हैं, हम इसी लैरिंग्स के सहारे ही तो बोलते हैं। इस पर मैंने वीडियो बना रखा है। ये है एक इलास्टिक कार्टिलेज से बना हुआ एक फ्लैप जो क्या करता है, भोजन निगलते समय ये हमारे विंड पाइप को ढक लेता है, जिससे भोजन कभी भी हमारे फेफड़ों के अंदर नहीं जाता है। लेकिन ये काम कैसे करता है, ये बात आपको आगे पता चलेगा। और आपको ये बात बिल्कुल ध्यान में होना चाहिए कि ये बात जितनी सरल हमें सुनने में लग रही है उतना सरल होता है नहीं। अगर भोजन गलती से भी हमारे फेफड़े में चला जाएगा तो ये चोकिंग की कंडीशन हो जाएगी और हमारी जान भी चली जाएगी। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सांस का रास्ता हमारे शरीर में एक ही है। यहाँ पर लैरिंग्स पर आकर दोनों विंड पाइप और फूड पाइप अलग-अलग होते हैं। देखिए हमारा भोजन हमारे स्टमक में कैसे जाता है, यानी हम भोजन को निगलते कैसे हैं, पहले ये जानते हैं। ये होता है दरअसल टोटल तीन स्टेज में, जिसमें पहला स्टेज होता है ओरल स्टेज, जिसमें होता यह है कि हम अपने भोजन को मुंह में लेकर अपने दांतों से चबाते हैं और भोजन में सलाइवा को मिक्स करते हैं। और मिक्स होते होते ये जो भोजन हमें मिला हुआ है, जिसमें हमारा लार यानी सलाइवा मिला हुआ है, तो इसे बोलस कहते हैं, जिसको जीभ पीछे की ओर हमारे हार्ड पैलेट से सॉफ्ट पैलेट की तरफ पुश कर देता है। और जैसे ही भोजन हमारे जीभ के पिछले वाले हिस्से पर आया, भोजन हमारे सॉफ्ट पैलेट को फैलाकर हमारे नेजल कैविटी को भी ढक लेता है। ये जो यूव्यूला है ये भी जाकर पीछे की ओर फैल जाता है, जिससे हमारा भोजन कभी भी निगलते वक्त नाक में नहीं जाता है। ये हो गया हमारे भोजन के निगलने का ओरल फेज, जो कि एक वॉलंटरी मूवमेंट है, जिसमें हमारा जोर है, हम अपनी इच्छा से भोजन को चबाकर निगलने के लिए पीछे सॉफ्ट पैलेट तक भेज सकते हैं। इस क्रिया में हमारे ब्रेन का सेरिब्रल कॉर्टेक्स जिम्मेदार होता है। उसके बाद शुरू हो जाता है हमारे स्वैलोइंग का दूसरा स्टेज, जिसे कहते हैं फेरिंजियल स्टेज। इसमें क्या होता है कि हमारा भोजन अब सॉफ्ट पैलेट के बिल्कुल एंड में आ जाता है हमारे फेरिंग्स में, जो कि ऊपर से नेजल कैविटी को ढक लेता है। और अब भोजन आकर हमारे epiglottis पर आ जाता है, जिससे epiglottis पर वजन पड़ने के कारण epiglottis अब नीचे की ओर झुकने लगता है। ये जो रिफ्लेक्स है, दरअसल ये हमारे ब्रेन स्टेम में पाए जाने वाले पॉन्स और मेडुला ऑब्लोंगेटा से हमारे स्वैलोइंग रिफ्लेक्स सेंटर से कंट्रोल होता है। इसमें यह होता है कि अब हमारा epiglottis नीचे की ओर झुकते हुए हमारे ईसोफेगस यानी हमारे फूड पाइप पर एक ब्रिज की तरह फॉर्मेशन बना लेता है और हमारा विंड पाइप ऊपर की ओर उठकर हमारे epiglottis को नीचे से सहारा देता है, जिससे हमारा विंड पाइप अब ढक जाता है। अब जैसे ही हमारा epiglottis हमारे इस फूड पाइप पर एक ब्रिज जैसा बना लेता है, वैसे ही हमारा जो ये फूड पाइप है यानी इसोफेगस, इसके ऊपरी हिस्से पर एक स्पिंक्टर होता है जो कि हमेशा रेस्टिंग पोजीशन पर बंद रहता है ताकि कभी भी सांस लेने वाली एयर हमारे स्टमक में ना जाए। epiglottis जैसे ही इसोफेगस के ऊपरी हिस्से पर आता है, ये अपर इसोफेजियल स्पिंक्टर खुल जाता है और हमारा भोजन फेफड़ों की जगह सीधे हमारे फूड पाइप यानी इसोफेगस के अंदर ही जाता है। ये हमारे भोजन के निकलने का तीसरा स्टेज है जिसे इसोफेजियल स्टेज कहते हैं। अब देखिए, जैसा ही हमारा फूड इस इसोफेगस में पहुंचा, हमारा फूड peristalsis मूवमेंट के साथ ही हमारे स्टमक में जाता है। peristalsis मूवमेंट क्या होता है? इसमें हमारा इसोफेगस की मसल कॉन्ट्रैक्ट होकर यानी एक जगह से सिकुड़कर और एक जगह फैलकर फूड को नीचे की ओर पुश करता है, यानी नीचे की ओर ढकेलता है स्टमक की ओर। और इस मूवमेंट के बारे में हम अगले वीडियो में जानेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे नीचे comment करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर करना।